Good morning dear students, class LKG, subject is Hindi, book name is Shabd Kutir. Today's date is 9th of February 2022 and the day is Wednesday. So students, let's start open your book. Page number is 24. क्या लिखा है ये? बोलकर पढ़िए। बच्चों, हमने प्रीवियस क्लास में ये तीन अक्षर वाले बिना मात्रा के शब्द पहले हमने इसकी रीडिंग की थी, फिर हमने इसको राइट किए थे। वन टू थ्री, हमने थ्री लाइन तक की रीडिंग की थी, फिर हमने इसे कॉपी में राइट किए थे। आज हम जो हमारी थ्री लाइन बची है ना, वन टू थ्री, तो हम पहले इसकी रीडिंग करेंगे, फिर इसे कॉपी में राइट करेंगे। तो चलिए देखते हैं इन्हें कैसे पढ़ेंगे। क्या लिखा है ये? र म न, क्या हो गया? रमन। ओके, इसी तरह नेक्स्ट गा म न, गमन। गा म न, गमन। चा म न, चमन। चा म न, चमन। ना म न, नमन। फिर क्या लिखा है? दा म न, दमन। बच्चों, इसमें भी ये देखिए सबके लास्ट में कौन सा अक्षर आता है? ना। रमन, गमन, चमन, नमन, दमन, ये सब एक दूसरे से मिलते जुलते शब्द है ना, इसलिए सबके लास्ट में ना आया हुआ है। तो यहाँ पे ना राइट हुआ है, क्योंकि सबके लास्ट में ना राइट हुआ है तो सब एक दूसरे से मिलते जुलते शब्द हैं। नेक्स्ट लाइन पढ़ेंगे। शा र म, शरम। गा र म, गरम। न र म, नरम। पा र म, परम। ध र म, धर्म। अब देखिए ये भी एक दूसरे से मिलते जुलते शब्द हैं, क्योंकि सबके लास्ट में कौन सा अक्षर आया है? माँ। देखिए इसमें भी माँ है, इसमें माँ, इसमें सब में क्या है? माँ। तो यहाँ पे माँ राइट है। सरम, गरम, नरम, परम, धर्म, देखिए एक दूसरे से मिलते जुलते हैं ना। नेक्स्ट लाइन, शा ह र, शहर। ओके, न ह र, नहर। जा ह र, जहर। का ह र, कहर। पा ह र, पहर। इनके लास्ट में कौन सा अक्षर आ रहा है? रा। सबके लास्ट में क्या है? रा। ये भी एक दूसरे से मैच कर रहे हैं ना, शहर, नहर, जहर, कहर, पहर। तो यहाँ पे रा राइट है। तो आपको एक बार इनको बोलकर पढ़ेंगे अच्छे से, आपको एक एक अक्षर पढ़ना है अलग अलग, फिर इनको मिलाकर पढ़ेंगे। फिर पढ़ने के बाद आपको क्या करना है, आपको इन्हें कॉपी में राइट करना है। तो कैसे राइट करेंगे चलिए देखते हैं।
First you have to write C W date day and heading तीन अक्षर वाले शब्द। तो आपने जो पढ़े थे ना, एक के, एक लाइन में लास्ट में क्या आ रहा था, सबके लास्ट में ना आ रहा था। तो आपको वन लाइन में ना वाले, सेकंड लाइन में माँ आ रहा था ना, सब जो शब्द थे उनके लास्ट में क्या आ रहा था, माँ। तो आपको माँ वाले यहाँ पे राइट करने एंड एक लास्ट वाली लाइन में क्या आ रहा था सबके शब्द के लास्ट में रा, तो आपको रा वाले शब्द यहाँ पे राइट करने हैं। आपको इसी तरह सेम ये वर्क करना है। फिर आपको होमवर्क भी सेम ऐसे ही करना है। फिर दोनों वर्क की पिक क्लिक करके ग्रुप में सेंड करनी है। Thank you students, have a nice day.